नमस्ते मेरा नाम सौरब है और आप देख रहे हैं दीलेलंड.com मनोहर परिकर की फोटो छपती है परिकर कौन? गोवा के मुख्य मंत्री उससे पहले मोधी सरकार में रक्षा मंत्री थे बीमार हैं इसलिए फोटो में बहुत कमजोर लगते हैं मगर एक चीज जो सबस्यादा नोटिस में आती है वो है उनके नात में लगी नली ये क्यों लगी है? हमने पूछा डॉक्टर से सवदर्जंग अस्पताल के डॉक्टर रवी के मताबिक मनोहर परिकर को जो नली लगी है उसे राइल स्टूब बोलते हैं इसका इस्तिमाल खाने को शरीर के अंदर पहुचाने के लिए किया जाता है नली की जरूरत कब पढ़ती है? तभी जब मरीज मुख से खाना नहीं निकल सकता नली के टिप में जैरी लगी होती है नली खाने को सीधे लीवर में पहुचा देती है फिर पाचन चालू होता है शरीर को पोशन मिलता है मीडियर अप्टों के मताबिक गोवा के मुख मंतरी मनोहर परिकर को पैंक्रियास कैंसर है पहले इसका इलाज अमेरिका में चला अब दिल्ली के एंस में चल रहा है अब आप पूछेंगे कि ये पैंक्रियास क्या है हिंदी में से अगनाशे कहते हैं खाना पचाने में जो अंग लगे होते हैं उन में से एक होता है ये चोटी आथ का पहला इससा इसमें हार्मोन बनते हैं इंसुलिन यहीं बनता है और इसी में गड़बड़ी पर डाइबटीज होती है इसके अलावा पैंक्रियास में खराबी के चलते गैस की बिमारी और पैंक्रियाइटिस वगेरा भी हो सकते हैं पैंक्रियाटाइटिस मानें आगनाशे में सूजन जिसके चलते पैट में जोर का दध होता है और कभी-कभी उल्टी भी इस खबर में एक जानकारी और गतिस जनवरी 2019 को परिकर एक बार फिर दिल्ली की एमस में भरती हो गए है कैंसर सेंटर के प्राइवेट बॉर्ड में उम्मीद है कि वो जल स्वस्थ हो जाएंगे परिकर के बिमारी और इसके बावजूत काम करने का मुद्धा सोशल मीडिया पर भी छाया रहता है कुछ लोग उनने कर्म योगी बता का तारीव करते हैं तो कुछ लोग सत्ता का मो छोड़ आराम करने की सला देते नजर आते हैं आपका परिकर के इस बिमारी के बावजूत काम करनते रहने पर क्या सोचना है हमें कमेंट बॉक्स में लिपकर जरूर बरना है बाकि ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे पेच को लाइक करें करें आपका परिकर के बावजूत